में मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं मकर राशी के मंतली रासी फल यानि दिसंबर साल का अंती महिना मकर राशी के लिए कैसा रहेगा कैसी होगी मकर राशी की धनकी, स्वास्त की, परिवार की इस्तती, उनके दामपत्य, उनके प्रेम की इस्तती इसके बारे में इस कारिकरम में डिटेल में मित्रों हम चर्चा करने वाले हैं सबसे पहले देखा जाए तो मकर राशी वालों के स्वास्त के बारे में चर्चा कर लेते हैं तो ये कुंडली आ रही है आप देख रहे हैं मकर राशी की कुंडली है और दुत्य भाव में शनी देव विराजमान है तृत्य भाव में राहू विराजमान है चतुर्थ भाओं में ब्रस्पती बैटे हैं हंस योग का निर्मान दिसंबर में हो रहा है साती साथ चंदरमा सप्तम भाओं में बैटे हैं साती साथ मंगल सूर्य और मंगल लाब भाओं में बैटे हैं रोचक योग बन रहा है यानि देखा जाए तो दिसमबर के महिने में तीन महत्वपूर्ण योग पंच महा पुरुशों में से दिसमबर में मकराची में बन रहा है शच योग बन रहा है दूसरा आपका हंस योग बन रहा है तीसरा योग के बारे में बात करें तो रोचक यो मकर राशी के दुत्ती स्थान के अंदर बैट गए तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो दिसंबर के महीने आप हार्ड वक करने वाले अपने पुराने पैंडिंग काम को आप पूरा करने वाले हैं यानि खूब महनत करने के आप सोच रहे हैं काम को बढ़ाने के आप सोच रहे हैं कुछ नई प्लानिंग करने के बारे में आप सोचने वाले हैं और किर्यानविद भी करेंगे यानि कुछ ना कुछ आप करने वाले हैं काम को बढ़ाने के लिए आपका दिसंबर में पूरा फोकस अपने धन कैसे प्राप्त हो साती सात काम कैसे बढ़े इस पे आपका लगेगा क्योंकि लगन के स्वामी दुत्य भाहूं में बैटें धन की स्थती के बारे में बात करें तो धन की स्थती में तो शनी देव शच योग बना रहे हैं पूरा दिसंबर का मैना एक तारिक से लेकर 30 दिसंबर तक बहुत अच्छा रहने वाला है यानि लक का जबरदस्ट आपको साथ मिलेगा आपको बज मैनत करके अगर आपका धन रु सकता है धन का फ्लो वैसे दिसंबर के मैने में पूरो का पूरा दिसंबर बहुत ही अच्छा रहने वाला है और 20 दिसंबर से लेकर और 30 दिसंबर के बीच में आपका थोड़ा खर्चा भी बढ़ेगा मोबाइल लैप्टॉप या उपकरणों पे आप कुछ धन खर्च करें में बैठें और बिरस्त पती जब चतुर्थ बहों में बैठ जाते तो दिसंबर में परिवार के अंदर शांति का महोल रहे दिसंबर में आपको परिवार के सदसे से कोई खुशकबरी मिल सकती है साथ ही साथ दिसंबर के मेने में आप फैमिली को टूर करवा सकते हैं नदी पहाड़ों की यात्रा के युग नजर आ रहे हैं यानि कि फैमिली के साथ में आप नदी पहाड़ों की यात्रा करने वाले है आप बात कर लेते हैं मकर राशी वाले उनकी जिनकी संताने हैं तो संतान में भी देखा जाए तो संतान भाव के स्वामी यानि पंचम जो सेकंड लखा है पंचम भाव के स्वामी शुक्र है शुक्र दसम स्थान में तुला राशी में बैटे हैं केंद्र त्रिकॉंड राशी दिसंपर तक देखा जाए छोटी सँन्तान है तो एजूकेशन बढ़िया है पूरो दिसंपर का महीना एजूकेशन के लिए अच्छा रहेगा बड़ी संदान है तो करियर के लिए में कोई बड़ी अचीवमेंट हाज आएगी करियर में बड़ी संतान जो 18 से उमर की संतान है वो बताएंगे आपको कि हमें कुछ नया प्रोजक्ट मिल सकता है नया करियर का ओफर आ रहा है और संतान के रुकेवे काम भी दिसंबर के अंदर संपन होने को के योग बनते हैं यानि बनने के योग बनते हैं साथी साथ जो आपकी बड़ी संतान है उनको वो कोई मुबाइल कोई उपकरन कोई लैपटोप लेने वाले हैं उसका भी योग दिसंबर के महिने में शुक्र के मालब भी योग से बन रहा है तो कुल मिलाके संतान के लिए भी दिसंबर का महीना अच्छा है और मित्रो जैसा कि आप जानते हैं कि यह जो हम मंतली राशीफल बताते हैं यह जनरल प्रेडिक्शन पर आधारित है यदि आप काफी काफी समय से देख रहे हैं और साल आ गया और अंति महीना आने वाला है और सल्यूशन आपको आपकी प्रॉब्लम का मिल नहीं रहा है तो भई आपको 7210124289 पे वर्टसेप करके डेटो बर्ट, टाइम बर्ट, प्लेस बर्ट और अपना प्रशन लिखके मुझे भेजना पड़ेगा और टेलिफोनिक आपको राय लेनी पड़ेगी जिस प्रकार छोटी मोटी बीमारिया होती है न मित्रो जैसे ENT, पेट की छोटी मोटी समस्या होती है तो हम कैमिस्ट से दवाई ले लेते हैं लेकिन अगर हमें जादा प्रॉब्लम है और हमारी प्रॉब्लम छोटी मोटी उपाए से ठीक ना हो रही हो तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टर से टेलिफोनिक अपॉइनमेंट लेते हैं इसी प्रकार से यह जो हम बता रहे हैं जनरल प्रेडिक्शन है अगर आपको लगता है कि से हमें हमारा काम नहीं चल रहा है कुछ 20-30 परसंट ऐसे लोग होंगे जिनका काम नहीं चल रहा होगा तो उनको बही कुछने करना आपको अपनी कुंडली दिखानी तभी आपका कुछ समाधान निकल पाएगा आप बात कर लेते हैं स्टूडेंट के बारे में तो मकर राची वाले जितने भी स्टूडेंटे वो याद रखें एक तारिक से लेकर 31 दिसम्बर यानि पूरो का पूरा दिस प्रोजेक्ट चेंज का योग आपका नजर आ रहा है साती साथ जो स्थान परिवर्तन होगा जो प्रोजेक्ट चेंज होगा उससे आप खुछ नहीं होंगे यानि अंचाहा स्थान परिवर्तन अंचाहा प्रोजेक्ट चेंज होगा जिससे आपको थोड़ा टेंशन रहेगी साती साथ जो नौकरी करते हैं मकराशी वाले दिसम्बर में ऑफिस के अंदर जूट ना बोले या बहाने ना बनाए नहीं तो आप पे वो भारी पड़ सकत है आपके जूट आपके बहाने पकड़े जा सकते हैं जिससे गलानी हो सकती है तो इसलिए जूट का और बहानों का सारा दिसम्बर में कम लेना है बुद्ध है कमजोर भई अब बात कर लेते हैं मकराशी वाले लोगों के दामपत्य जीवन के बारे में तो दामपत्य जीव करते हैं वैसे ही रहेगा हाँ दिसंबर के मैने में नदी समुंद्र की यात्रा आप दोनों कर सकते हैं इसका योग चंद्रमा क्योंकि सप्तम्भाव में पानी का कारक होता है तो वह बन रहा है पती पतनी के बारे में बात करें तो यह जो चंद्रमा होता है यह माता-पिता का बिकारक होता है तो पाटनर के कुछ समय के लिए अपने माई के जाने के या अपने घर जाने के दिसंबर के महिने में योग बन रहे हैं क्योंकि चंद्रमा पानी का भी का रology होता है, माता पिता का भी कारक होता है। कूँ दिसंबर का मेना काम में तेजी रहेगी ओफिस के अंदर किसी खुशकबरी को लेकर या इंपूए की कि या आपकी खुशकबरी को लेकर आफिस में आके दिसंबर का महीना दुकानदार व्यापारी वर्गों के लिए लाव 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 कारी रहने वाला है मित्रो इस कारिकरम में बलतना ही मुझे दीजे जाया चैमात अदी